बेंगौल की बात में थोड़ा सा करना चाहता हूँ वहां संदेश काली के बाद आपकी स्थिती पिछली बार 18 सीटें आई थी और लोग मान नहीं रहते कि आपने मुझसे इंटर्व्यू में कहा था कि बहुत अच्छी स्थिती है हम लोग सोच रहे थे कि 18 सीट नहीं पर हम मैं बॉटम का अंकड़ा भी कह रहेता हूँ क्योंकि चुनाव काफी बाकिए वहां साथ चरन में चुनाव होना है बॉटम का अंकड़ा हमारा 25 है 25 से ज्यादा सीट हम निश्चित रूप से बंगाल में चितेंगे इस बार बंगाल में भारतिय जिता पार्टी सबसे दो ही सीट मिली थी वहां 18 सीटों पर वो एरिया जो है वो आपके लिए बहुत एहम है कोलकता हुगली 24 परगना हावडा तो वहां पर कैसे कैसे करेंगे यह वहां पर आपका संगठन भी उतना शायद स्ट्रॉंग नहीं है देखे 2017 से भारतिय जन्ता पार्टी ने लगातार पस्चिम बंगाल में संगठन का भी विस्तार किया है और चुनावी सफलता के आंकडों में भी विस्तार किया है 2017 से लगातार हम बढ़ते ही जा रहे हैं विगत विदान सभा चुनाव की में बात कभी है हम दो लोग थे 77 हो गए बहुत बड़ी जंप है Congress Zero, Communist Party Zero आज Prime Opposition भारतिय जन्ता पार्टी वहां बनी हुए हमारी दो लोग सभा की सीटे थी 14 में 19 में 18 हुई और इस बार हम 25 को 25 से काफी आगे निकलेंगे यह मेरा विश्वास है बंगाल की जन्ता एक करोडों रूपिया जो पकड़ा गया है इसमें ED पर सवाल नहीं उठाती है महमता जी पर सवाल उठाती कि रूपिया कहां से आता है रूपिया किसका है यह रूपिया बंगाल की गरिब जन्ता का रूपिया है वहाँ पर मोदी जी की योदनाय नीचे नहीं पहुँच रही है डर है उनको कि इस योदना से मोदी जी लोग प्रिय हो जाएंगे क्या दो से बंगाल के गरिब लोगों का क्यूं 5 लाग तक का उनको स्वास्ति की सुविदाय नहीं मिल रही है क्यूं अनाज उनका काला बजारी में बेचा जा रहा है क्यूं जल से नल नल से जल की योजना वहाँ ठीक से इंप्लिमेंट नहीं हो रही है क्यूं अब तक C.A.S.N. को महरूम रखा गया है केवल और केवल वाट बेंक की पोलिटिक्स के करोन ब्रष्टाचार के कराण ब्रष्टाचार उनका उजागर हो चुका है बंगाल की जनता के सामने ममताजी एक्सपोज हो चुकी है एक महिला मुख्यमंत्री के सासन में जीस तरह से संदेश खाली में सालों तक बेहनों माताओं पर अत्याचार होते रहे और उनके पार्टी के निताओं के द्वारा होते रहे सुप्रिम कोर्ट और हाई कोर्ट को दखल करने पड़ते तब जाकर एरेस्ट करते है सर मानी चाहिए इडी पर भी हमला हुआ था इडी पर हमला तो छोड़ो भई अलग बात है मैं जिनोंने वाट दिये वो बंगाली माताओं बेहनों की बात कर रहा हूँ उन पर आपके पार्टी के निता अत्याचार करे आप उनको एरेस्ट नहीं कर रहे हो और हाई कोर्ट ने ओडर करने पड़ते हैं बंगाल की जनता है सब जानती है मेरा तो बंगाल की माताओं बेहनों से करबद निविदन है कि इस बार सकती का परिचय रहूल के साथ-साथ ममता जी को भी करा दे इस बार मोधी जी कश्मीर काफी दिनों बाद गए आर्टिकल 370 एरपील होने के बाद उनकी बहुत बड़ी सभा हुई वहाँ पे क्या आप लोग को उमीद है कि वहाँ चुनाव में आप लोग अच्छा करेंगे कश्मीर वेली में कोई अकाउंट खुलेगा दिखे कश्मीर वेली में भारती जनता पार्टी के अकाउंट खुलना न खुलना यह बड़ी बात नहीं है परंतु तीन परिवारवादी पार्टी ओने कॉंग्रेस पार्टी, एंसी निस्नल कॉनफरेंस और पीडिप यह तीन परिवारवादी पार्टी ओने वहाँ पर लोग तंत्र को पनपने ने दिया आजादी से अब तक वहाँ पंचायच चुनाव नहीं हुए पहली बार हमने तीस अजार पंच सरपंच को चुनाव कराता है, सिल पंचायत बनी, जिल्ला पंचायत बनी, पहले वो तीन पार्टी जिसका चीट फारते थे, वो ही नेता होते थे, मैं गाटी के मुसलमान भाईयों बेनों को कहने आया हूँ, कि आप कृपिया, अगर चाहते है कि जमुर्यत पाताल से निचे तक चली जाए, लोकतंत्र पाताल से निचा चली जाए, इसके मूल पाताल से निचे जाना है, तो ये तिन परिवारवादी पार्टियों को साप कर दो, जिसको वोट देना है ना इसको दो, परन्तु कस्मिर में तब ही जाकर लोकतंत्र आ यह 370 का हुआ बनाये थे, भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने मोदी जीन ने 370 को समवाप्त कर दिया, आज हर कस्मीरी को पांच लाग से ज्यादा स्वास्त को मिलता है, पाने मिल गया, चावल मिल रहा है, सारी स्वास्त की सुविधाये मिल गई है, बड़े बड़े दूस निकल रहा है, यह लोगतंत्र की बहाली के कारण हुआ है, एक बार कस्मीरी की जनता ने हिम्मत करना चाहिए, जिन लोगों ने 75 साल तक कस्मीरी की जनता को लोगतंत्र से महरूम रखा, समविधानिक अधिकारों से महरूम रखा, और अपने केंदर सरकार की स्कीमों स महरूम रखा, उनको दंड दिजिए, लोग तंत्र को मजबूत कर दिए, भारतिय जनता पार्टी को वाट दिजिए, जिसको देना है इसको दिजिए, परन्तु गाटी में एक बार एक बार ये तीन परिवारवादी पार्टियों को सबक सिखाना चाहिए. कश्मीर में चुनाव कब होंगे, यह मैंने आप से सवाल बहुत बार पहले भी पूछा है, इस बार बोला गया कि पारमिलिटरी फोर्सेस की कुछ कमी है क्योंकि नैशनल इलेक्शन्स हो रहे हैं तो नहीं हो पार, तो इसका मतलब जल्दी होने चाहिए. सुप्रिंग कॉर्ट ने ओडर ही किया है, सप्टेमबर तक कराने की. तो इसका आउटर लिमिट है सप्टेमबर के पहले हो जाएंगे. एक सवाल जो की बार-बार होता है, आप लोगों का नारा था कि मंदिर वहीं बनाएंगे, वो आप लोगों ने बनवाया, प्राण पुतिष्ठा हुई. एक और नारा है, जो है, अभी तो ये जहांकी है, काशी मतुरा बाकी है. तो क्या ये अगले उसमें पांच साल में द कारेकानी का भारतिय जनता पार्टी का वादा था, कि हम समवेधानिक रूप से प्रभुश्री राम का भव्य मंदीर अविध्या में बनाएंगे, पांच सो साल से करोडो राम भक्त जिसकी रहा देख रहे थे, वो का मोदी जी ने पांच साल में भी कर दिया, सुप्रिम को रमोदी ने कर दिया, और मैं मानता हूँ कि जो द्रस्य है, वो क्षण है, दस हजार साल का क्षण है, मेरी बात याद रखना, दस हजार साल तक न किवल भारत, दुनिया इस क्षण को भुला नहीं पाएगी, और ये बहुत बड़ा लोगतंत्र का उदार्ण है, क्योंकि भ दर से मंदीर बनाया, दुनिया में ऐसे उदान बहुत कम मिलते हैं, जो भारत ने दिया है, और उसका मोदी जी के समय में होना, भाजपा के समय में होना, हम सब का सवभाग्य हमान को. जी, बस कुछ सवाल, दो-तीन सवाल और आपको मैं उत्तर प्रदेश के बारे में सवाल पूछे बिना नहीं जाने दे सकता, क्या इस बार उत्तर प्रदेश में आपकी परफॉर्मेंस 2014 से भी ज्यादा अच्छी होगी, 73 सीटे थी, निस्ची तरुप से हम उत्तर इन सब में सीटों के नाम पे न पढ़िये, पूरी उत्तर प्रदेश की जनता परिवादवाद से तरस्त है, इस वार परिवादवादी पार्टियों को जनता सबक सिखाएगी, एसा मुझद धरोसा है आप से हर बार जब इंटर्वियू करते हैं, तमाम सवाल पूछते हैं, देश भर की बाते होती हैं, ग्रहम अंत्राले के कुछ अचीवमेंट्स बताईए जो पांच साल में, जो आप सबसे बड़ा मानते हैं देखे, कोई एचीवमेंट्स बड़ा या न छोटा नहीं हो सकता, हर एचीवमेंट्स की अपने जगे पे एक एहम्यत होती है, छोटे से छोटा फैसला बहुत बड़ा हो सकता है अपनी जगे पे, जैसे मैं कहता हूँ, जब पांच किलो RDX पकड़ा जाता है, तो लोगों क निश्चित रूप से कहना चाहता हूँ, कस्मीर के अंदर सांती, नौर्थिष्ट के अंदर 10 से ज़्यादा समझोते करकर, 9000 से ज़्यादा उगरवादियों को सरंदर कराना, वामपन्ती उगरवाद लगबग-लगबग समाप्त कर देना, नारकोटिक्स पर कठोरता से उसको भी मोदी जी के नेत्रूत में, इनके सीध्य गाइडन्स के तले गुरू मंत्राले ने आगे बढ़ाया है, देर सारे काम हुए हैं, परनतु मैं देश की जनता को एक ही बात कहना चाहता हूँ, चाहे समाज कल्यान विभाग हो, चाहे रक्षा मंत्राले हो, चाहे गु दस साल में हुआ है, और दस साल में देश की सुरत और सीरत दोनों बढ़ाया है, देश को दुनिया में सनमान मिलने लगा है, आज भारत क्या बोलता है, वो मैटर करता है, भारत का पासपोर्ट लेकर कोई जाता है, तो सनमान के साथ उसको देखा जाता है, और भारत के भव का अशिरवाद लेने आये हैं तब हमारे पास 10 साल का ट्रेक रेकोड भी है और 25 साल का एजंडा भी है विपक्स के पास ना ट्रेक रेकोड है ना एजंडा है ना नेता है ना निती है भारतिय जनता पार्टी एक कॉंक्रीट एजंडे के साथ महान भारत की रचना की कल्पना लेकर आप सब के सामने आ रही है आप समर्थन करिए मोदी जी को आशिरवाद दीजे भारती जनता पार्टी को आशिरवाद दीजे तो थोड़ा महत बद दीजेगा चार सो पार करा दीजेगा इतनी ही मेरी आप सबसे इनन्ति है धन्यवाद लेकर दोसे सामने ची स्बस्दरा करि देल दूषब को आप समर्च प्रूस्छ दीजे को आप से धन्यवाद उन्ति है जीजेगा उन्यवाद एतनी है रहां इतने ही में देल है, आप सաुने है एतनी है, झागिसे से में ड्मेंस कर दिते हैं झाल वाल समयाद, वाया दिजे मे